हेलो फ्रेंड्स वेलकम वेलकम बैक तो मैं चानल तो आज हम बाइदोजी में पहेंगे खनीज लवन और हमारा शरीर तो चलिए स्टार्ट करते हैं खनीज लवन अकार्बनिक पोसकत्त्य हैं जो कि शरीर की उपापचे क्रियाओं तथा रोग प्रतिरोध छमता का विकास करत होते हैं सरीर में लगभग 24 प्लस प्रकार के खनीज़ताइब जाते हैं जिन में से कैल्सियम और फॉस्पोर्स अकेले ड् Aware इभी थाड़ हिस्से में होते हैं तो देखते हैं टाइपस और दो स्यलब्स मिन्राइसरेड में स्यल्यक्रमीनेड यह आईरन, आयोडीन, कोबाल्ट, जिंकी अजस्ता, प्लोरीन, मैगनेज और कॉपर. तो अब हमें की करके मैक्रो मिनरल्स के बारे में सबसे पहले जानेंगे ठीक है, उसके बाद मैक्रो मिनरल्स के बारे में. तो चली देखते हैं, पहला macro minerals है calcium, चली इसके बारे में देखते हैं, हड्डियों और दातों की मजबूती के लिए calcium plus plus iron रख्त को जमाने में मदद करते हैं, हार्मोन असंतुलन की कारण सरीर में calcium की मात्रा ज्यादा हो जाती है, और calcium oxalate बन जाता है, जिसे पत्री या stone कहा ज देता है, यह वसा और carbohydrate का पाचन करता है, इसलिए उर्जा के लिए जिम्मेदार माना जाता है, एथलीट अपने भोजन में phosphorus युक्त खाद दे शामिल करते हैं, इसके बाद है magnesium, घा तक के long term की बिमारिया magnesium के प्रभाव से नहीं होती, गर्वती मेलाओं के रख्त आपको न लेता है, इसके बाद हम लोग बात करेंगे sodium और potassium की ठीक है, जो कि हम एक साथ परहेंगे, तो इसके बाद next topic है sodium और potassium, यह हमारे मस्तिस्क और neuron को सक्रिय करते है, sodium रख्त दाब नियंत्रित करता है, जबकि potassium हिरता की गती को नियंत्रित करता है, गर्म छेत्रों के कामगार यह मस्तूर, heat campus, ठंड के साथ बुखार से बिरित होते हैं, जिससे सरीर में sodium की व्यपक कमी हो जाती है, potassium की कमी होने पर hypokalemia नामक बिमारी होती है, जिसमें चिरचिरापन और अरुजी के लक्षन दिखते हैं, इसके बाद हमारा last है, macrominerals में वो है, sulfur यह गंदक, तो इसक होचा है कि जमक के लिए sulfur आवसिक होते है, सफेद दाग, sulfur की कमी से tyrosinin कम हो जाएगा, और tyrosinin के कम होने से melanin कम हो जाएगा, जिस वज़े से सफेद दाग हो जाता है, सफेद दाग के इलाज के लिए हम vitamin C का अपयोग कर सकते हैं, क्योंकि vitamin C घान से melanin की मात्रा बढ़ती है इसके बाद हम लोग बात करेंगे, सुक्ष मात्रिक खनिस्ततो, तो चलिए इसमें देखते हैं सबसे पहला है, iron या लोततो, हडी सबजियां से बैगन, चना, वगूर, चौलाई की पत्ती, सहजन या मोरंगा से प्राप्त होती है, ठीक? iron सबसे ज़्यादा हमारे रख्त, RBC में 75% पाया जाता है, या कृत iron को संक्रहित करता है, लोहे की कमी होने पर, एनीमिया और अधिकता होने पर, सीडे रोसिस नामक बिमारी हो जाती है, अप्रिका की बांटू जन जाती में सीडे रोसिस रोक जाता है, क्योंकि ये लोहे के पात्र में शराब पीते हैं, इसके बाद है दूसरा iodine, नमक, iodine युक तो नमक खाने से यमें प्राप्त होगा, मश्रूम से प्राप्त होगा, और समुद्री बोजन से iodine प्राप्त होगा, ठीक है, और 100 से 150 माइक्रोग्राम पर दे जरूरी है iodine, बैस के लिए, और 1500 से 200 मा स्तन पान कराने वाली महला के लिए आवश्यक है, iodine की कमी से घेंगा या ग्वाइटर गलगन ड्रोग हो जाता है, जिसमें गले के पास की थाईरोड गरंथी में सूजन आ जाती है, गर्ववती महलाओं में, iodine कम होने पर इसका प्रभाव शिशू पर परता है, और उनमें क्रोटिनिजम या मंद बुद्धिता की शमस्या आ जाती है, इसके बाद है कोबाल्ट, विटामिन B12 में प्रकृतिक तोर पर मौजूद होते हैं, कोबाल्ट जयता हो जाने पर RBC की मात्रा जयदा हो जाती है, जिससे पॉली साइथीमिया नामक रोग हो जाता है, और हमारा रक्तगारा हो जाता है, उसके बाद है जिंक, मोटे अनाज हरी सबजियां तथा चॉकलेट प्रमक श्रोथ है, इसके सरीर में अंजाइम की क्रिया विधी को बढ़ाते हैं, घाव बढ़ने में जायक होते हैं, रोग प्रतिरोध चंता का विकास करते हैं, प्रजनो नंगों मुखे दोर पर पेजल से फ्लोरीन की आपूरती होती है, हमारे दांतों इनाइमल परत तथा हर्डियों की मजबूती के लिए सामाने मात्रा का फ्लोरीन आवस्यक है, सामाने मात्रा है वन पार्ट पर मिलियन, नोट में हम लोग देखेंगे पहला नोट में, तीन से पांच पार्ट पर मिलियन पेजल में मिलने से देंटल फ्लोरोसिस हो जाती है, जिससे दांतों पर धब्बे और दांत कमजोर होते हैं, दूसरा नोट है, दस पार्ट पर मिलियन होने पर बोन फ्लोरोसिस हो जाती है, और हंड्या कमजोर हो जाती है, तो हमें फ्लोरीन तो चाहिए बट एक सामाने मात्र में चाहिए क्योंकि थोरा सब ज्यादा या कम होने पर हमें दिक्कत हो जाएगी उसके बात करेंगे कॉपर की नसों ये शिराओं की मजबूती के लिए कॉपर लाद दायक मारा जाता है बॉडी कलर के लिए भी कॉपर जिम्मेदार होता है तांबी की अ साइनी क्रियाइब रभावित होती है तो आज के लिए बस इतना ही नेक्स ट्रॉपिक में हम लोग बात करेंगे न्यू क्लिक एसिट की तो अगर आपको मेरी वीडियो अच्छे लगी हो तो प्लीज लाइक करें कमेंट करें और मेरी चानल को सब्सक्राइब करें थैंक्स वोच्चिं